एंजल वन एप्लीकेशन में हम शेयर को किस तरीके से खरीद सकते हैं, किस तरीके से बेच सकते हैं, पैसा डिपॉजिट किस तरीके से कर सकते हैं, विड्रॉ किस तरीके से कर सकते हैं, इस पर अकाउंट किस तरीके से बनाते हैं, इस पर मैंने पहले ही video बना दी, तो उस video को देखकर आप अपना अकाउंट न्यू ओपन कर सकते हैं। आज की इस video में हम जानेंगे शेयर किस तरीके से खरीदते हैं, शेयर खरीदते समय हमें कौन कौन सी बातों को यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर इस एप्लीकेशन को यहाँ पर अपने फ़ोन में ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में आपको अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर लॉगिन कर लेना है और एम पिन सेट कर लेना है। तो चलिए ये काम मैं कर लेता हूँ। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आपकी जो प्रोफाइल का नेम है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में आपको यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पर कोई भी कंपनी नेम सर्च कर सकते हैं। इसी के साथ में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, जो भी अलर्ट आएगा जिससे रिलेटेड आपने इसमें पैसे लगाए होंगे, ठीक है, या फिर आपने कोई भी उस कंपनी के साथ जैसे कि शेयर बेचे होंगे या फिर आपने खरीदे होंगे, तो वो आपको इसमें नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में आपको यहाँ पर मिल जाता है निफ्टी, यानी कि जो भी बड़ी कंपनियां हैं वो आपको इसमें देखने को यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसी के साथ में चलिए हम यहाँ से बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जैसे कि बैंक निफ्टी, ठीक है, तो इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो जो भी बड़ी बड़ी बैंक होंगी वो आपको इसमें देखने को मिल जाएंगी, तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसी के साथ में चलिए हम यहाँ से भी बैक कर देते हैं। होम पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। आपको यहाँ पर मिल जाएगा वॉच लिस्ट, ठीक है, ये दूसरा वाला ऑप्शन है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर जितनी भी आपकी वॉच लिस्ट होंगी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। वॉच लिस्ट का एक्चुअली में काम क्या होता है, जैसे कि अगर आप एक न्यू वॉच लिस्ट यहाँ पर बनाना चाहते हैं तो आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर न्यू वॉच लिस्ट बना सकते हैं, ठीक है, यानी कि आप अपने नेम से बना सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर दे देता हूँ पी एस, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है, आप जो भी अपने नेम से बनाना चाहें वो बना सकते हैं। मैं क्रेडिट पे यहाँ पर सिंपली क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन आ जाएगा। सर्च पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, आप जो भी कंपनी यहाँ पर सर्च करना चाहते हैं, आपकी मनपसंद कंपनी है तो वो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ पी एन बी, ठीक है, इस तरीके से करते हैं तो हम यहाँ पर सिंपली प्लस पर क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पर देख पा रहे हैं पी एस, यानी कि उसमें जाकर ये सेव हो जाएगी। जैसे कि आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये कंपनी यहाँ पर आ चुकी है। पीएनबी एक बैंक है और इस बैंक को यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आप इसके बारे में यहाँ पर जानकारी भी जुटा पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अभी चलिए हम यहाँ से बैक कर देते हैं। तो ये तो आप समझ गए कि यहाँ पर वॉच लिस्ट किस तरीके से काम में आती है। बाद में आप यहाँ पर तीसरे ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, इस पर आप सिंपली क्लिक कर और इन सारी चीज़ों को आप बहुत ही इजीली तरीके से आप यहाँ पर देख पाएंगे, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर ऑर्डर पर सिंपली क्लिक करेंगे। ऑर्डर पर सिंपली क्लिक करने के बाद जो भी अगर आपने कोई भी यहाँ पर शेयर खरीद रखा होगा या फिर आपका शेयर पेंडिंग में होगा, कुछ भी होगा तो वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में आप अकाउंट पर सिंपली क्लिक करेंगे, अकाउंट पे जो भी आपका बैलेंस होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर शेयर खरीदने से पहले आपको इसमें पैसे ऐड करने होंगे। पैसे किस तरीके से ऐड करना है वो चलिए हम जान लेते हैं। आपको फंड पर सिंपली क्लिक करना है। फंड पर सिंपली क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर अमाउंट सिलेक्ट करेंगे, यानी कि आप कितने पैसे यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं। मैं अभी यहाँ पर सौ रुपये ऐड करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे यहाँ पर पहले ही पैसे ऐड हुए हैं, तो मैं आपको यहाँ पर दिखाने के लिए पैसे ऐड कर रहा हूँ। मैं ऐड फंड पर सिंपली क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद में आपने जिस बैंक से इसमें अकाउंट ऐड करा है उसी से ही आपको इसमें पैसे ऐड करने होंगे। अब वो बात अलग है, अगर आप वॉलेट चलाते हैं तो वॉलेट में भी वही अकाउंट होना चाहिए, ठीक है, तभी आप उसी से ही पैसे ऐड कर पाएंगे। तो चलिए हम पे पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में हम यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डाल देते हैं और यूपीआई पिन डालने के बाद आपको यहाँ पर यस का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इतना काम कर देते हैं तो जो पैसे हैं वो आपके जो वॉलेट है इसमें जाके ऐड हो जाएंगे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांजैक्शन सक्सेस, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ से बैक करेंगे। अभी आप यहाँ पर बैलेंस है वो मेरा देख सकते हैं, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो कि मैंने अभी कुछ समय पहले यहाँ पर ट्रेड किया था और फिर उसके बाद में मैंने देखा कि हाँ मुझे लगता है कि इस पर video बनाना चाहिए और इस तरीके से हम पैसे इसमें कमा सकते हैं, ठीक है। तो video को आप पूरा देखें तभी आप अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। चलिए हम यहाँ से बैक करते हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे होम पर, ठीक है। अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में अब आप यहाँ पर ये देखेंगे कि कौन सी company है, उस company के हमें शेयर खरीदना चाहिए और आखिर कब खरीदना चाहिए ये भी हम जान लेते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर मिल रहा है आईटीसी, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। इसकी शेयर की वैल्यू है चार सौ तिरपन रुपये पिचहत्तर पैसे, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं चार्ट पर सिंपली क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करके और आप इसके ग्राफ को भी यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। आप इस ग्राफ को यहाँ पर चेंजेस भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं चलिए यहाँ पर इस आइकन पर सिंपली क्लिक करूंगा और आप जिस तरीके से यहाँ पर रखना चाहें ग्राफ के लिए रख सकते हैं। जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं बदलाव हो गया।
उसके बाद में अगर आप इस तरीके से यहाँ पर रखना चाहते हैं तो आप देख पा रहे हैं इस तरीके से भी रख सकते हैं। उसके बाद में अगर आप इस तरीके से रखना चाहें तो आप इस तरीके से भी यहाँ पर इस ग्राफ को रख सकते हैं। तो ये आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेट कर सकते हैं जिस तरीके से आपको अच्छा लगता है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर रख सकते हैं। तो आप ऐसी कंपनी के यहाँ पर शेयर खरीद सकते हैं जो कि आप देख पा रहे हैं ये यानी कि ऊपर की तरफ बढ़ रही है, ठीक है। वो तो होता ही रहता है, जैसे कि 10 पैसे कभी नीचे, 10 पैसे कभी ऊपर, तो ये तो होता ही रहता है, ठीक है। पर कोई भी कंपनी एक साथ नहीं बढ़ती है, धीरे धीरे ही ऊपर की तरफ बढ़ती है और उसी हिसाब से उसके शेयर की जो वैल्यू है वो यहाँ पर महंगी होती जाती है, ठीक है। तो मैंने अभी आपको बताया था तिरपन रुपये, ठीक है, और यहाँ पर देख सकते हैं चौवन रुपये यहाँ पर होने वाली है, आपको देखते ही देखते देख सकते हैं, ठीक है। तो इस समय आप इस कंपनी के शेयर यहाँ पर खरीद सकते हैं और आप बहुत ही अच्छे तरीके से प्रॉफिट कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको इस कंपनी के यहाँ पर आपको शेयर खरीद के दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो मुझे लगता है यहाँ पर मुझे पैसे अभी ऐड करने होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको दूसरी भी कंपनी के शेयर बता देता हूँ। अगर आपको कोई, आपके मन में कोई ऐसी कंपनी है जो कि आपको उसी कंपनी के शेयर खरीदना है तो आप इस आइकन पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर पीएनबी सर्च करना चाहता हूँ तो पीएनबी मेरे सामने आ जाएगी। उसके बाद में हम यहाँ से बैक करेंगे, ठीक है। तो हम इस पर सिंपली क्लिक कर देंगे और बाय पर हम सिंपली क्लिक कर लेंगे। तो आप यहाँ से पीएनबी कंपनी का आप यहाँ पर शेयर खरीद सकते हैं। कंपनी मैंने जितनी बार इसमें पैसे लगाए हैं मेरे पैसे यहाँ पर मुझे बढ़कर ही मिले हैं, किसी भी तरीके का लॉस नहीं हुआ है। लॉस दोस्तों होता कब है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। लॉस दोस्तों हमें तब होता है जब हम किसी भी कंपनी पर अजर्रा पैसा लगा देते हैं, यानी कि बिना सोचे समझे, ठीक है। जैसे कि ये कंपनी है टाटा, ठीक है। तो आप अगर आप इस पर यहाँ पर पैसे लगाते हैं, जैसे कि चार्ट पर सिंपली क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं अब ये ग्राफ यानी कि अभी तक तो ये ऊपर की तरफ गया था, अब यहाँ पर डाउन हो रहा है। तो कहने का मतलब है सीधा सा आपका पैसा डूबेगा, ठीक है। तो आपको इन सारी बातों को यहाँ पर समझना होता है, ठीक है। तो जब भी अगर आप पैसा लगा रहे हैं तो आपको इन सारी बातों को आपको यहाँ पर ये समझना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर जैसे कि यानी कि टुडे यानी कि लॉस, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं नीचे में, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी इसका जो रेटिंग वगैरह है वो आप यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद में हम बात कर लेते हैं जो कि सबसे ज्यादा मेन पॉइंट होता है वो क्या होता है, ठीक है। जैसे कि ये अगर आप जो शेयर मार्केट है आप उसके शेयर कब खरीद सकते हैं और कब तक आप बेच सकते हैं, ठीक है। यानी कि शेयर बाजार आखिर ओपन कब होता है और बंद कब होता है। शेयर बाजार दोस्तों मैं बता दूं अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर उसके हिसाब से होता है। शेयर बाजार सीधी सी बात कर दूं मैं आपको आठ बज के पैंतालीस मिनट पे नौ बजे तक यहाँ पर शुरू हो जाता है शेयर बाजार, ठीक है। तीन बज के तीस मिनट पर ये ऑफ हो जाता है, ठीक है। यानी कि तीन बज के तीस मिनट के बाद ना तो आप शेयर खरीद सकते हैं ना तो बेच सकते हैं। अगर आप शेयर खरीदते हुए हैं तो वो होल्डिंग में चले जाएंगे, पेंडिंग में, ठीक है।
कहने का मतलब पेंडिंग में। जैसे ही वो नौ बजेंगे अगले दिन तो आप वहाँ पर शेयर खरीद पाएंगे, ठीक है। यानी वो आपको शेयर अगर आपने मार्केटिंग के यहाँ पर प्राइस सेलेक्ट कर रखा है तो वो ऑटोमेटो आपको खरीद के दे देगा, और नहीं कर रखा है तो कहने का मतलब है वो आपको खरीद के नहीं देगा, ठीक है। अब बात करते हैं हमें शेयर खरीदना चाहिए, ठीक है। तो हम हम क्या करेंगे, जैसे कि अभी हमारे अकाउंट में बैलेंस कितना है वो हम चलिए जान लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से बैक करता हूँ, अकाउंट पे जाएंगे तो हमारे बैलेंस है अभी दो सौ चौहत्तर, ठीक है। तो मैं इसमें चलिए पैसे थोड़े और ऐड करता हूँ और मैं आपको फिर दिखाता हूँ किस तरीके से हमें शेयर खरीदना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अभी दो सौ रुपये ऐड कर देता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद में मैं यहाँ पर अपना यूपीआई पिन एंटर कर देता हूँ और उसके बाद में हम यस पर सिंपली क्लिक कर देते हैं और जो पैसे हमारे यहाँ पर ऐड हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से आप जितने पैसे ऐड करना चाहें कर सकते हैं इस तरीके से, कोई इसकी लिमिटेशन नहीं है कि आपको एक दिन में एक ही बार ट्रांजैक्शन करना है या फिर दो बार ट्रांजैक्शन करना है, ठीक है। आप जितने चाहें पैसे यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी जो मेरे यहाँ पर वॉलेट में रुपए हैं वो यहाँ पर हो चुके हैं, जो कि आप देख पा रहे हैं, यानी कि पच्चीस रुपया छिहत्तर पैसे यहाँ पर मेरी अमाउंट है जो कि पहले ही, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर ट्रेड किया है, ठीक है। और ये अमाउंट मेरे यानी कि 24 घंटे में इसी में ही जुड़ जाती है, ठीक है। तो हम यहाँ से बैक करेंगे, होम पर जाएंगे, बैंक निफ्टी यानी कि उसके भी आप यहाँ पर शेयर खरीद सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर खरीद सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इस पर सिंपली क्लिक करूँगा और मैं यहाँ पर आई टी सी इसके कंपनी का मैं यहाँ पर आपको शेयर खरीद के दिखाने वाला हूँ, ठीक है। चार्ट पर हम सिंपली क्लिक करेंगे तो अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यानी कि लो की तरफ है, ठीक है। आप अभी यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। अब सबसे पहले मैं आपको बात बता दूं, जब भी अगर आप शेयर खरीद रहे हैं तो आपको हमेशा नज़र बना के रखनी होती है कि ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है तो उससे पहले आपको यहाँ पर कैश को विड्रॉ कर लेना, यानी कि शेयर को बेच देना है, ठीक है। हमेशा आपको नज़र बनाकर रखनी होती है। चलिए मैं बाय पर सिंपली क्लिक करता हूँ। बाय पर सिंपली क्लिक करने के बाद में आपको दो तरीके से आप यहाँ पर शेयर खरीद सकते हैं। आपको मिल रहा है एन एस ई और बी एस ई, ठीक है। आप इन दोनों के थ्रू आप यहाँ पर शेयर खरीद सकते हैं। डिलीवरी में खरीदना चाहते हैं, डिलीवरी में ये है अगर आप आज शेयर खरीद लेते हैं तो आज ही बेच सकते हैं या फिर कल को भी बेच सकते हैं या फिर आप इसे होल्ड करके भी रख सकते हैं और आने वाले समय में आप यहाँ पर बेच सकते हैं, ठीक है। इंट्राडे का मतलब ये होता है आज अगर आपने शेयर खरीदा है तो तीन बज के तीस मिनट से पहले पहले आपको बेचना है, नहीं तो जो इसकी प्लेटफॉर्म है वो आपको बेच के शेयर और आपकी जो भी अमाउंट होगी वो आपको अपने आप ही दे देगी, ठीक है। तो हम डिलीवरी में खरीदेंगे, यानी कि कितने शेयर खरीदना है, तो मैं एक शेयर आपको खरीद के दिखाने वाला हूँ।
और यहाँ पर आप एक लिमिट यानी कि लिमिट सेट कर सकते हैं कि भाई नहीं हमें बावन रुपये का खरीदना है कि पचास रुपये का खरीदना है, चार सौ तब तभी हम खरीदें, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिमिट सेट कर सकते हैं। अगर आपको अभी खरीदना है तो आप मार्केटिंग के प्राइस पर सिलेक्ट करेंगे और जो भी अमाउंट जो भी अभी चलती होगी मार्केटिंग की, ठीक है, तो उसी के हिसाब से आपको यहाँ पर खरीदने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देते हैं बाय पर और हम कंफर्म, ठीक है, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सी डिटेल्स, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक कर कर और आप यहाँ पर शेयर की जो वैल्यू है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि लो कितना रहा है 400, यहाँ पर देख पा रहे हैं उनचास, ठीक है। और जो कॉस्ट है वो आपको यहाँ पर कितनी पड़ी है, ठीक है। और इसी के साथ में हाई है वो कितना रहा है, ठीक है, यानी कि आपने खरीदा यहाँ पर कितने का है, ठीक है, वो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। जो एग्जैक्ट प्राइस है वो आप देख सकते हैं, यानी कि चार सौ तिरपन पॉइंट पचपन पैसे का आपको एक शेयर पड़ा है मार्केटिंग के प्राइस पर, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। किस दिन खरीदा है वो आप यहाँ पर डेट देख पा रहे हैं। Order order have been successful, ठीक है, यानी कि जो आपका ऑर्डर है वो यहाँ पर हो चुका है और आपने यहाँ पर शेयर खरीद लिया है। अब चलिए हम यहाँ पर सिंपली बैक करेंगे। बैक करने के बाद में आप यहाँ पर ऑर्डर पर सिंपली क्लिक करेंगे तो जो भी आपने शेयर खरीदा होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैं चलिए इस पर सिंपली क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो शेयर है वो आपका यहाँ पर है, ठीक है, यानी कि आप आपने जो शेयर खरीदा था वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट में यानी कि प्लस में आपको ग्रीन में देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर अगर आपका लॉस होता ना तो यहाँ पर आपको यानी कि लाल कलर में देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं, अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको प्लस में यानी कि प्रॉफिट में है पाँच का, ठीक है, आप देख पा रहे हैं। अब ये लॉस में आ गया पाँच का, तो प्रॉफिट में है, प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस, तो यहाँ पर यानी कि पैसों में है वो यहाँ पर चलता रहता है, ठीक है। एक दो रुपए का आपको यहाँ पर टेंशन लेना नहीं है, थोड़ा बहुत तो होता ही रहता है, ठीक है। अब इसी के साथ में अगर आप इस शेयर को यहाँ पर बेचना चाहते हैं तो आपको किस तरीके से बेचना है और आपकी जो अकाउंट है अकाउंट पे सिंपली क्लिक करेंगे तो जो भी अमाउंट होगी वो आपकी यहाँ पर कट चुकी होगी। तो कहने का मतलब है आपने यहाँ पर शेयर यानी कि खरीद लिया है, ठीक है, उस कंपनी का। अब आप चाहें तो इसे दो दिन बाद बेच सकते हैं, तीन दिन बाद बेच सकते हैं, चार दिन बाद बेच सकते हैं। मैंने आपको जो शेयर मार्केट है यानी कि कब ओपन होती है वो भी मैंने आपको बता दिया। नौ बजे यहाँ पर ओपन हो जाती है, तीन बज के तीस मिनट पर यहाँ पर ये बंद हो जाती है, ठीक है। दो दिन बाद या फिर एक दिन बाद या फिर आपको तुरंत लग रहा है, ठीक है, तो आप यहाँ पर वॉच लिस्ट पर सिंपली क्लिक करेंगे या फिर अपने ऑर्डर पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यानी कि मुझे पंद्रह पैसा या फिर दस पैसे का यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि प्रॉफिट तो होगा ही, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को आपको देख कर यहाँ पर पैसे को लगाना होता है, यानी कि किसी भी कंपनी के शेयर खरीदने होते हैं, ठीक है। अब आपको इस शेयर को यहाँ पर अभी बेचना है तो आपको सिंपली क्लिक करना है, आप वहीं से भी कर सकते हैं या फिर आप इस कंपनी पर सिंपली क्लिक करेंगे, उसके बाद में सेल पर आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे, यानी कि आपको अपने शेयर को यहाँ पर बेच देना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर कितने शेयर हैं, यानी कि हमारा एक शेयर है तो हम एक ही शेयर बेच पाएंगे।
और आप यहाँ पर लिमिट यहाँ पर सेट करना चाहते हैं या फिर नहीं, ठीक है। तो अगर आपको लिमिट सेट करना है कि आप चाहते हैं कि भाई ये पचपन रुपये का हो जाए, ठीक है, चार सौ पचपन का, तभी हमारा ये शेयर बिके, ठीक है, तो आप यहाँ से इसके लिए सेट भी कर सकते हैं लिमिट, ठीक है। तो इसके लिए आपको कोई भी यहाँ पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और आप चाहते हैं कि भाई नहीं मुझे अभी यहाँ पर बेचना है, ठीक है, तो आप यहाँ पर मार्केटिंग प्राइस सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में आप सेल कर देंगे, ठीक है। ठीक है, तो मैं चलिए यहाँ पर इसे सेल कर देता हूँ और हम कंफर्म पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। कंफर्म पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑर्डर प्लेस एंड, ठीक है। तो यहाँ पर हम सी डिटेल्स पर सिंपली क्लिक करेंगे या फिर आप ऑर्डर्स पे सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख पाएंगे, ठीक है, जो आपका शेयर है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे, ठीक है, यानी कि आपका जो शेयर है वो यहाँ पर सेल हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर जो रीडिंग्स वगैरह थी वो यहाँ पर रुक चुकी है, जो कि आप यहाँ पर देख ही पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर अकाउंट पे सिंपली क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी अमाउंट होगी वो इसमें देखने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर जो अमाउंट है वो मेरी कम देखने को क्यों मिल रही है, ठीक है, तो चलिए ये भी मैं आपको बता ही देता हूँ लगे हाथों। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो अमाउंट है मेरी यहाँ पर जुड़ चुकी है, ठीक है। तो कहने का मतलब है जो अमाउंट है मेरी यहाँ पर आ चुकी है और ये पैसे यानी कि 24 घंटे में आपके इसी बैलेंस में यहाँ पर शो होने लगेंगे, ठीक है, यानी कि अवेलेबल जो कैश बैलेंस है वो आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप इस तरीके से तो आप किसी भी कंपनी के शेयर खरीद सकते हैं और बेच सकते हैं बहुत ईजिली तरीके से, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं अगली वीडियोस में हम जानेंगे म्यूचुअल फंड में पैसा किस तरीके से लगाएं।